ओम शान्ती, 26th June 2020 आज की मुल्ली में बाबा का प्रश्न कि नई दुनिया की स्थापना का मुख्य आधार क्या है? नई दुनिया की स्थापना का मुख्य आधार क्या है? तो मुर्ली के बीच में से ये बात आएगी कि बाबा जो अभी नई दुनिया का निर्माण कर रहे हैं निर्माण से बहतर है कहना स्थापना कर रहे हैं फिर से नई दुनिया आए नए belief systems जो अब पुराने हो गए हैं वो फिर से वापस आए। उसके लिए बाबा कहते हैं मुख्य आधार क्या है। और आज का गीत भी जाग सजन्या जाग तिरु सुख के बड़े दिन आएंगे। जो सुख धाम था, सुख की दुनिया स्वर्ग थी, वो वापस आनी है। ओम शान्ती, मीठे बच्चे, तुम अभी श्रीमत पर साइलेंस की अती में जाते हो। तुम्हें बाप से शान्ती का वर्षा मिलता है, शान्ती में सब कुछ आ जाता है। पीस ओफ माइंड सबसे जादा इंपोर्टेंट है। और आत्मा बिना समझ के, बिना ज्यान के शान्त नहीं हो सकती। आत्मा के जो साथ गुण है, ज्यान, पवित्रता, शान्ती, शान्ती है, तभी सुख भी है, प्रेम भी है। सुख प्रेम है तो आत्मा आनंद में और फिर शक्तिशाली आत्मा उसी को कहते हैं। लेकिन जो मुख यह है वो है ज्यान, बाबा भी पहले ज्यान का सागर है। तो सबसे इंपोर्टेंट समझ होती है, ज्यान होता है, विस्डम होती है। टेंप्ररी बैठ करके योग करना, मेडिटेशन करना वो कल्योग में भी बहुत लोग करते हैं। लेकिन बाबा यहां ज्यान का सागर हमें भी ज्यान की गंगाएं बनाता है। तो श्रीमत पर साइलेंस की अती में जाते हो, क्योंकि समझदार बन जाते हैं। तुम्हें बाब से शांती का वर्सा मिलता है, शांती में फिर सब कुछ आ जाता है। ओम शांती! मीठें मीठे रुछानी बच्चों ने गीत सुना, और बुद्धी में स्वदर्शन चक्र फिर गया। क्या फिरा स्वदर्शन चक्र बाप भी स्वदर्शन चक्रधारी कहलाते हैं क्योंकि सृष्टी के आदी मध्यांत को जानना ये है स्वदर्शन चक्रधारी बनना ये बातें सिवाए बाप के और कोई समझा ना सके तुम ब्राम्हनों का सारा मदार ही साइलेंस पर है सभी मनुष्य कहते भी हैं शान्ती देवा हे शान्ती देवा है न अर्थात शान्ती देने वाला मालूम किसको भी है ही नहीं कि शान्ती कौन देते हैं वह शान्ती धाम कौन ले जाएंगे ये सिर्फ तुम बच्चे ही जानते हो और ब्राम्मन ही स्वदर्शन चक्रधारी बनते हैं देवता कोई स्वदर्शन चक्रधारी नहीं कहला सकते हैं कितना रात और दिन का फर्क हुआ तो बाप तुम बच्चों को समझाते हैं कि तुम हर एक स्वदर्शन चक्रधारी हो नंबर वार पुर्शार तनुसार अब बाप को याद करना है यही तो मुख्य बात है बाप को याद करना गोया शांती का वर्सा लेना शांती में सब आ जाता है तुम्हारी आयू भी बड़ी हो जाती है निरोगी काया भी बनती जाती है सिवाए बाप के और कोई स्वदर्शन चक्रधारी तो बना नहीं सकता आत्मा ही बनती है बाप भी है क्यूं? क्यूंकि वो सृष्टी के आदी मध्यांत को जानता है गीत भी सुना कि अब नई दुनिया स्थापन हो रही है गीत तो मनुश्यों नहीं बनाए है और बाप बैटकर सार समझाते है सभी गीतों का सार एक जिस्ट बाबा बताता है तो वो है सभी आत्माओं का बाप तो सब बच्चे आपस में भाई भाई हो जाते है बाप जब नई दुनिया रचते हैं तो प्रजा पिता ब्रह्मा द्वारा तुम भाई बहन हो हर एक ब्रह्मा कुमार कुमारी है ये बुद्धी में रहने से फिर स्त्री पुरुष का भान जो है वो निकल जाता है मनुश्य ये नहीं समझते कि हम भी वास्तव में भाई भाई हैं फिर बाप रचना रचते हैं तो भाई बेन हो जाते हैं क्रिमिनल दृष्टी निकल जाती है तो बाप याद भी दिलाते हैं कि तुम बुलाते आये हो हे पतित पावन तो अब मैं आया हूँ तुमको कहता हूँ कि ये तुम्हारा अंतिम जन में तु पवित्र रहो तो तुम पवित्र दुनिया के मालिक बन जाएंगे ये प्रदर्शनी तो तुम्हारे घर-घर में होनी चाहिए बाबा साफ बात करता है कि अभी दुनिया का अंत है नई दुनिया आरंब होनी है अब अंतिम जनम में हो सके तो पवित्र रह लो ताकि नई दुनिया जो आए उसमें उसे साफ से तुम्हें उच्पद मैं दे सकूँ अलिजिबल हो सकूँ तुम्हें उस नई दुनिया का एक इंपोर्टन पार्ट बनाने के लिए तो बाप याद में दिलाते हैं तुम बुलाते आये हो हे पतित पावन तो अब मैं आया हूँ तुमको कहता हूँ यह अंतिम जन पवित्र रहो तो तुम पवित्र दुनिया के मालिक बनेंगे यह प्रदर्शनी तो तुम्हारे घर घर में होनी चाहिए क्योंकि तुम बच्चे ब्रामhmaन हो तुम्हारे घर में ये चित्र जरूर होने चाहिए इन पर समझाना बहुत सहज है 84 का चक्र तो बुद्धी में है न अच्छा तुमको एक ब्राम्धनी यानि टीचर दे देंगे वो आकर सर्विस करके जाएगी अपने घर में बाबा कह रहे हैं जैसे गीता पाटशा लाएं होती है सिस्टर्स जाती हैं वहाँ सेवा करती है तो उसी की बाद बाबा कर रहे हैं तुम प्रदर्शनी खोल दो भक्ति मार्ग में भी कोई कृष्ण की पूजा आत्वा मंत्र जंत्र आदी आदी नहीं जानते हैं तो ब्राह्मन को बुलाते हैं वो रोज आकर फिर पूजा करते हैं तो तुम भी मंगा सकते हो ये है तो बहुत सहर्ज ना बापने प्रजा पिता ब्रह्मा द्वारा सृष्टी रची होगी तो जरूर ब्रह्मा कुमार कुमारियां भाई बहन बने होंगे प्रतिग्या करते हैं कि हम दोनों भाई भेन होकर रहेंगे विकार की दृष्टी नहीं रखेंगे एक दो को साफधान कर उन्नती को पाएंगे तो मुख्य है ही याद की यात्रा वो लोग साइन्स के बल से देखो कितना उपर जाने की कोशिश करते हैं परन्तु उपर कोई दुनिया थोड़ी है यह साइन्स की अती में जाना एक्स्ट्रीम में चले जाना जितना रिक्वाइड भी नहीं है हैना अभी तुम साइलेंस की अती में जाते हो श्रीमत पर उनकी है साइन्स यहां तो तुम्हारी साइलेंस है बच्चे जानते हैं कि आत्मा तो स्वेम शांस्वरूप है इस शरीर द्वारा सिर्फ पाट बजाना होता है कर्म बेगेर तो कोई रह नहीं सकता बाप क्याते है अपने को शरीर से अलग आत्मा समझ बाप को याद करो तो तुम्हारे विकर्म विनाश होंगे बाबा जीवन में कर्म करना छोड़ देना है ये कभी नहीं सिखाता क्योंकि आत्मा बिना कर्म की ये नहीं रह सकती सांस लेना भी कर्म है सोना भी कर्म है आईस ब्लिंग करना भी कर्म है कोई बिना इन चीज़ों के नहीं रह सकता अब जब कर्म करना ही है action में आना ही है movement में आना ही है तो बाबा उसको कैसे करना है किस नजरीय से करना है वो सिखा देते हैं मुडली के माध्यम से तो बाबा वही कहते हैं कि तुम्हें तो कर्म में आना ही है कर्म में आई बिगेर तो कोई रह नहीं सकता सबसे जास्ती जो मेरे भग तत्वा शिव के पुजारी है उनको समझाओ उँचते उँच पूजा शिव की होती है क्यों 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 कि वही तो सर्व का सद्गती दाता है तो अभी तुम बच्चे जानते हो कि बाप आए हैं सब को साथ में ले जाएंगे अपने टाइम पर हम भी ड्रामा नुसार कर्माती तवस्था को पाएंगे और फिर विनाश हो जाएगा पुरशार्थ बहुत करना है कि हम आत्माए सतो प्रधान बन जाएं बाप की श्रीमत पर चलना है श्रीमत भगवत गीता कहते हैं कितनी बड़ी महिमा हुई न देवताओं की महिमा क्या गाते हैं सर्वगुन संपन सोला कला संपूरण संपून निर्विकारी तो बाप ही आकर संपून पावन बनाते हैं जब संपून पतित दुनिया बनती है तभी बाप आकर संपूर्ण पावन दुनिया बनाते हैं सब कहते हैं हम भगवान के बच्चे हैं तो जरूर स्वर्ण का वर्सा होना चाहिए प्रजा पिता ब्रह्मा द्वारा हम अभी भाई बहन बने हैं न तो कल पहले भी बाप आया था शिवजैन्ती मनाते हैं तो जरूर प्रजा पिता ब्रह्मा के बच्चे बने होंगे बाप से प्रतिग्या करते हैं बाबा हम आपस में कमपैनियन होकर पवित्र रहते हैं आपके डिरेक्शन पर चलते हैं कोई बड़ी बात नहीं है अभी अंतिम जन्व है न ये मृत्यों लोग खत्म होना है तो अभी तुम समझदार बने हो कोई अपने को भगवान कहे तो कहेंगे भगवान तो सर्व का सदगती दाता है ये फिर अपने को कैसे कहला सकते हैं परंतु समझते हैं कि ड्रामा का खेल है जिसने खुद को भगवान बुलाना है कोई बात नहीं ड्रामा फुल स्टॉप एक्सेसिव चिंतन, एक्स्पिनेशन, जगड़ा, आर्ग्यूमेंट इन में तो टाइम ही वेस नहीं करना जब ड्रामा का ज्यान प्राप्त है तो बाप तुम बच्चों को स्वदर्शन शक्रधारी बना रहे हैं बाप कहते हैं अब सर्विस में तत पर रहो घर घर में प्रदर्शनी खोलो ना इन जैसा महान पुन्य तो कोई होता ही ने किसको बाप का रास्ता बताना इन जैसा दान कोई नहीं है बाप कहते हैं मा में कम याद करो तो तुमारे पाप नाश होंगे बाप को बुलाते भी हैं कि हे पतित पावन आओ क्यों बुलाते हैं कि हे पतित पावन आओ क्यों कहते हैं कि हे लिबरेटर गाइड आओ क्यों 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 कि हम फसे हुए हैं हमें लिबरेशन की जरुद है कैद हो गए है खुद की ही जेल में बंद हो गए है देह भिमान रुपी जेल में कैद हो गए है भटक गए हैं तो गाइड को बुलाते हैं समझी नहीं आता शान्ती कहां से मिले माइंड की स्टेबिलिटी कहां चले गई है पीस के लिए लोगों पर या परिस्थितियों पर डिपेंडेंट हो गए है तो तुम्हारा भी नाम पांडव गाया हुआ है बाप भी पंड़ा है तो सभी आत्माओं को ले जाएंगे वो हैं जिस्मानी पंड़े और ये हैं रुहानी पंड़े वो जिस्मानी यात्रा ये रुहानी यात्रा सत्योग में जिस्मानी यात्रा भक्तिमार घोती ने वहां तुम पूझ ये बनते हो तो अभी बाप तुमको कितना समझदार बनाते हैं तो बाप की मत पर चलना चाहिए ना कोई भी संशयादी हो तो पूछना चाहिए अब बाप कहते हैं मीठे मीठे बच्चों दे ही अभी मानी बनो अपने को आत्मा समझ कर बाप को याद करो तुम मेरे लाडले बच्चे हो ना आधा कल्प के तुम आशिक हो एक के ही धेर नाम रख दिये कितने नाम कितने मंदिर बनाते हैं मैं हूँ तो एक ही ना और मेरा नाम भी शिव है तो हम पांच हजार वर्ष पहले भारत में आये थे बच्चों को एडॉप्ट किया था अब भी एडॉप्ट कर रहे हैं ब्रह्मा के बच्चे होने के कारण तुम पोत्रे पोत्रियां हो गए यहां वर्षा ही मिलता है आत्मा को उसमें भाई बेहन का सवाल नहीं उड़ सकता आत्मा ही पढ़ती है वर्षा लेती है सबको हक है तो तुम बच्चे इस पुरानी दुनिया में जो कुछ देखते हो यह सब कुछ विनाश होना है महा भारत लड़ाई भी बरोबर है बेहत का बाप बेहत का वर्षा दे रहे हैं तो बेहत की नौलज सुना रहे हैं तो त्याग भी तो बेहत का चाहिए न तुम जानते हो कि कल पहले भी बाप ने राजयोग सिखाया था राजस अश्व मेध यग यरचा था फिर आजाई के लिए सत्योग नई दुनिया जरूर चाहिए पुरानी दुनिया का विनाश भी हुआ था तुम कितने धेर ब्राह्मन ब्राह्मिनिया हो प्रजा पिता ब्रह्मा के बच्चे वर्सा मिलता है शिव बाबा से वही सबका बाब है ये तो बुद्धी में अच्छी रिती याद रखना चाहिए कि हम ब्राह्मन सो देवता बनते हैं हम ही देवता थे फिर चक्र लगाया हम अभी ब्राह्मन बने हैं फिर विश्नुपुरी में जाएंगे तो देखो ज्यान तो बहुत सहज है परंतु कोटों में कोई निकलते हैं प्रदर्शनी में कितने धेर आते हैं कोई मुश्किल ही निकलते हैं कोई तो सिर्फ महिमा करते हैं बहुत अच्छा बहुत अच्छा हम आएंगे कोई विर्ला ही है जो साथ रोज का कोर्स उठाते हैं साथ रोज की भी बात अब क्या है गीता का पार्ट भी देखो साथ दिन का रखते हैं साथ दिन तुमको भी भट्टी में पढ़ना है ना अपने को आत्मा समझ बाप को याद करने से सारा किछड़ा निकल जाता है आधा कल्प की गंदी बिमारी देह अभिमान की है वो निकालनी है देही अभिमानी बनना है साथ रोज का कोर्स कोई बड़ा थोड़ी है किसको सेक माल मिलता है प्रदर्शनी आदी समझाने में कितना सहर होता है खुद नहीं समझा सकते हैं तो बहन को बुलाएं रोज आकर कथा करके जाओ पांच हजार वर्ष पहले इन लक्षमी नारायन का राज्य था जो बारह सो पचास वर्ष चला कितनी चोटी कहानी है है ना हम सो द विराठ रूप भी है परंतो उसमें ब्राम्भनों को और शिव बाबा को उड़ा दिया है फिर अर्थ कुछ भी नहीं निकलता अभी तुम बच्चों को मेहनत करनी है याद की और कोई संशय में नहीं आना चाहिए विकर्मा जीत बन उच्पद पाना है तो ये चिंतन खत् करेंगे उतना विकर्मा जीत बन उच्पद पाएंगे बाकी फालतु बाते सुन अपना माथा खराब नहीं करना सब बातों से एक बाते मुख्य है उनको नहीं बोलना कोई भी साथ में टाइम वेस्ट नहीं करना कोई के भी साथ में टाइम वेस्ट नहीं करना तुम्हारा बहुत वैलिबल है तूफानों से नहीं ड़ना बहुत तकलीफ आएगी घाटा पड़ेगा परन्तु बाप की याद कभी नहीं बोलना याद से ही पावन बनना है पुर्शार्थ कर उचपत पाना है ये बाबा बुढ़ा है इतना उचपत जब पासकता है तो हम क्यों नहीं प उपोती, सेकेंड में मिलती है तो मूल बात है बाप को याद करो बाप जो तुमको विश्व का मालिक बनाते हैं उनको तुम भूल जाते हो कहते हैं सब थोड़ी राजा बनेंगे अरे तुम सब का चिंतन क्यों करते हो स्कूल में ये ओनाफ यानि फिकर रखते हैं क्या कि सब थोड़ी स्कॉलरशिप पाएंगे बस पढ़ने लग पढ़ेंगे ने तो हर एक कि पुर्शार्ट से समझा जाता है कि ये क्या पद पाएगा ना दुनियावी पोजिशन्स छोड़ के पता चला हम गोल्डन चेंज में अटक गए कि सत्योग में क्या पद प्राफ्थ होगा और लगे पढ़ें उनी चीजों के बारे में चिंतन करने में उसकी रिक्वाइमेंट ही नहीं है बाबा क्या पढ़ा रहा है पहले वो समझ तो लें वो जो कह रहा है धारन करने पहले जड़ा कर तो लें कितना कर पारें उसकी बेसिस पर पद तो अपने आप डिसाइड हो जाएगा अच्छा मीठे मीठे सिकी लधे बच्चों प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गूड मॉर्निंग रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को याद प्यार गूड मॉर्निंग और नमस्ते नमस्ते और जो बाबा ने प्रशन पूचा था कि नई दुनिया की स्थापना का मुख्या आधार क्या है तो मुख्या आध हार वही है पवित्रता है ना बेसिस है पवित्रता क्या है एक सोल रिक्वाइमेंट है और पवित्रता प्राप्त कहां से होती है ज्यान से ज्यान क्या है वर्षा है आत्मा का जितना कीचड़ है उसको साफ करने के लिए सक्षम है और उसी ज्यान से जब प्रीत हो जाती है उस याद है और फिर वो चीज जो प्राक्टिकली दिख गई तो सर्विस तो हुनी है तो पवित्रता मुख्याधार है बाप जब ब्रह्मातन में आकर नई दुनिया स्थापन करते हैं तो तुम आपस में भाई बहन हो जाते हो स्त्री पुरुष का भान निकल जाता है इस अंतिम जन में पवित्र बनते हो तो पवित्र दुनिया के मालिक बन जाते हो तुम अपने आपसे प्रतिग्या करते हो कि हम भाई बहन होकर रहेंगे विकार की दृष्टी नहीं रखेंगे एक दो को साफधान कर उन्नती को पाएंगे और धार्णा में रिकॉल अगर करें तो धार टाइम वेस्ट नहीं करना चिंतन की कहां कहां टाइम वेस्ट होता है जरा अनलाइज करें अब उन जगों से टाइम निकाल करके सही कारे में लगाएंगे श्रिष्ट काम में लगाएंगे कोई भी काम को जैसे बाबा कहते हैं वैसे करेंगे connection रहेगा धार्णा में उचीज दिखेगी दूसरे देखेंगे तो सेवा भी होगी कर्मों से वचन भी फिर वैसा है निकलेगा अगर बुद्धि उन चीजों की तरफ है तो तो कितने भी तुफाना है घाटा पड़े लेकिन बाप की याद में रहना है तमो प्रधान से सतो प्रधान बनने का ही चिंतन करन त्रिप्त त्रिप्त मतलब साटिस्फाइड इग्लम संतुष्ट फुल कम्प्लीट होगा कैसे दातापन की भावना द्वारा इच्छा मात्रम अविध्या की स्थिती का अनुभव करने वाले त्रिप्त आत्मा भव जिसकी चाहिए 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 की लिस्ट खतम होगी त्रिप्त आत्मा भव सदा एक लक्ष हो कि हमें दाता का बच्चा है तो सर्व आत्माओं को देना है दातापन की भावना रखने से संपन आत्मा हो जाएंगे और जो संपन होंगे उस सदा त्रिप्थ होंगे मैं देने वाला दाता का बच्चा हूँ देना ही लेना है यही भावना सदा निर्विग्न इच्छा मात्रम अविध्या की स्थिती का अनुभव कराती है सदा एक लक्ष की तरफ ही नजर रहे वो लक्ष है बिंदू और कोई भी बातों के विस्तार को देखते हूँ नहीं देखना सुनते हुए नहीं सुनना तीन बिंदू आत्मा परमात्मा और ड्रामा है ना और स्लोगन है बुद्धि वस्थिति यदि कमजोर है तो उसका कारण है विर्थ संकल्प सार्व में बुद्धि व श्थिति कुछ भी कमजोर है उसका मुख्य कारण है व्यर्थ संकल्प वेस्ट ओम श्ञंती झाल झाल झाल